दोस्तों, दो दिन पहले एसएससी ने अपना एग्जामिनेशन कैलेंडर आउट कर दिया। 2023 की सभी बड़ी भर्तियों की डिटेल्स आपको कैलेंडर के अंदर देखने को मिलेंगी, लेकिन दिल्ली पुलिस के किसी भी एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अपडेट आपको एग्जामिनेशन कैलेंडर के अंदर देखने को नहीं मिलेंगी। हालाँकि एसएससी ने नोट डालकर यह क्लियर कर दिया कि अब से आपकी जो भर्तियाँ होंगी दिल्ली पुलिस एमटीएस और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की, वो एसएससी कंडक्ट नहीं करवाएगी। अब खुद दिल्ली पुलिस आपके एग्जाम को यहाँ पर कंडक्ट करवाएगी। हालाँकि इसके बाद ये तो क्लियर हो गया कि एसएससी अब गेम से बाहर हो गई है और दिल्ली पुलिस ही अब आपके सारे प्रोसेस को कंप्लीट यहाँ पर करवाने वाली है। लेकिन इसके साथ ही बहुत सारे सवाल भी यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं। हालाँकि कल मैंने एक वीडियो बनाकर आपके बहुत सारे डाउट क्लियर कर दिए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो जाकर आप चैनल पर देख सकते हैं। उस वीडियो के बाद बहुत सारे सवाल और निकल कर आए हैं। सो आज की इस वीडियो में उन सभी सवालों के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सवाल है, क्या भर्ती आएगी? तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर है, क्या भर्ती इस साल आएगी या नहीं आएगी? तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि आपकी जो भर्ती है वो इस साल जरूर आएगी और आपको देखने को भी मिलेगी, लेकिन भर्ती की नोटिफिकेशन आउट होने में थोड़ा टाइम आपको लग सकता है। हालाँकि आपका जो अप्रोक्सीमेट लग रहा है वो अप्रैल के अंदर लग रहा है कि अप्रैल तक आपकी नोटिफिकेशन जो है वो आउट हो जानी चाहिए, लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे टाइम इसमें हो भी सकता है। उसका भी एक कारण है, वो है एग्जाम कौन लेगा, क्योंकि यहां पर एक बहुत बड़ा सवाल है, एग्जाम दिल्ली पुलिस कंडक्ट कैसे करवाएगी। हालाँकि दिल्ली पुलिस का काम है सुरक्षा सहयोग करना, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। सो ऐसे में एग्जाम खुद दिल्ली पुलिस तो कंडक्ट करवा नहीं सकती, सो उसको किसी थर्ड पार्टी की हेल्प लेनी पड़ेगी, एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने वाली किसी एग्जाम एजेंसी की, लाइक एनटीए हो गया आपका, तो एजेंसीज आपकी है एनटीए, ठीक है, एनटीए के बाद आपका टीसीएस हो गया, एसएससी तो आपका करवा नहीं रही, या फिर कोई एक्स वाई जेड कंपनी, <clears throat> चाहे वो खुद के कोई टेक्निकल हो या कैसे भी हो, तीन कोई भी एक्स्ट्रा कोई कंपनी है, उसके सहयोग से ही, थर्ड पार्टी के सहयोग से ही दिल्ली पुलिस इस आपके जो एग्जाम है इसको यहाँ पर कंडक्ट करवाएगी। अब इस प्रोसेस को होने में टाइम लगेगा, क्योंकि सबसे पहले तो ये डिसाइड किया जाएगा कि वो टीसीएस करवाएगी, एनटीए करवाएगी या कोई एक न्यू कोई एक्स वाई जेड कंपनी करवाएगी। और जब ये डिसाइड हो जाएगा उसके बाद आपका एक पूरा बोर्ड बनेगा, उस पर चर्चाएँ होंगी, उसके अंदर सब कुछ डिस्कस किया जाएगा, उसके अंदर आपके मीमो वगैरह साइन होंगे, उसके बाद आपका जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। सो ऐसे में आपके जो थोड़े बहुत नोटिफिकेशन अप डाउन हो सकती है, बाकी नोट आपकी जो भर्ती है वो जरूर आएगी, तैयारी आप अपनी जरूर रखना, ठीक है। दोनों एग्जाम आपके, दोनों आपके क्वेश्चंस क्लियर हो गए। तीसरा है सबसे बड़ा सवाल, <clears throat> पहले फिजिकल होगा या रिटन एग्जाम होगा। अब यहाँ पर दो केस बनते हैं, मैं आपको दोनों केस बता देता हूं। पहले फिजिकल या रिटन एग्जाम, तो देखिएगा अगर पहले ये एग्जामिनेशन एजेंसीज अगर आपकी डिसाइड हो जाती है कि भाई हाँ आपका मान लो फरवरी तक आपका डिसाइड हो गया, तो आपका पहले रिटन एग्जाम कंडक्ट यहां पर करवाया जा सकता है। लेकिन अगर दिल्ली पुलिस सोचती है कि भाई टाइम ज्यादा लगेगा एजेंसी को कंडक्ट करने में, डिसाइड करने में, तो यहां पर यह भी पॉसिबिलिटी बन रही है आपकी कि आपका यहां पर नोटिफिकेशन, सबसे पहले तो नोटिफिकेशन जो है आपकी वो यहां पर आउट कर दी जाए, उसके बाद आपका फिजिकल करवा लिया जाए, क्योंकि ये खुद दिल्ली, दिल्ली पुलिस जो है वही आपका करवाती है। तो जितने आपका नोटिफिकेशन फिजिकल आपका करवाया जाए, इतने आपकी एजेंसीज डिसाइड हो जाएं, क्योंकि उसके अंदर आपको अप्रैल मई तक का टाइम मिल जाएगा। और यहां पर उसके बाद आपका जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स है उनका यहां पर रिटन एग्जाम जो है वो यहां पर कंडक्ट करवा लिया जाए, एक्स्ट्रा बच्चों को बुला लिया जाए ताकि जो जितने बाहर होंगे उसी हिसाब से सारा रेशियो बनाकर उसके बाद आपका रिटन एग्जाम क्लियर हो जाए, कंडक्ट करवा दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों ही पॉसिबिलिटीज बन रही है। तो अगर आपका रिटन एग्जाम होता है तो उसके अंदर भी आपको देखने को यही मिलेगा, बात वही पड़ेगी, आप पहले रिटर्न दे रहे हो, उसके बाद क्लियर होके जा रहे हो, फिर फिजिकल कर रहे हो। पहले फिजिकल कर रहे हो तो आपके पास ये होगा कि आप सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हो, लेकिन उतना ही रेशियो बढ़ा दिया जाता है, तो बात आपकी वही पड़ जाती है, वो चाहे टेस्ट में छठे या फिजिकल में छठे, ठीक है। लेकिन अगर आपका ये एजेंसी लेट अगर डिसाइड होती है तो पॉसिबिलिटी है कि पहले आपका फिजिकल यहां पर लिया जा सकता है, अगर हो जाता है टाइमली तो रिटर्न आपका पहले कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद जो एग्जाम का अगला सवाल है वो है एज रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो देखिए इस चीज के ऊपर अभी कुछ भी कहना इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर सही नहीं होगा कि आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी कुछ भी इस तरह से क्लियर नहीं है कि आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। होप्स हो कि आपको मिलना चाहिए, जैसे कि पीछे भी आपने देखा, तो अगर आपको एज रिलैक्सेशन कुछ मिलता है तो आपके लिए बेनिफिट ही है, लेकिन क्या एक्चुअल में क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी वो आपको बाद में पता लगेगा। सो फिलहाल के लिए होप्स हो कि आप सबको एज रिलैक्सेशन यहां पर मिलना चाहिए, सारी चीजें होनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं मिलता है या मिलता है वो बाद में हम यहां पर देखेंगे जब दिल्ली पुलिस उसके बारे में डिटेल में कोई चीज यहां पर आउट करेगी, ठीक है। चलिए उसके बाद एग्जाम ऑफलाइन या ऑनलाइन, ठीक है। तो देखिए अगर दिल्ली पुलिस ये एग्जाम को खुद ही कंडक्ट करवाती थी, अगर खुद ही बेड़ा उठाती है कि हम अपने आप ही नोटिफिकेशंस आउट करेंगे, अपने आप ही हम, आ, जितने भी 10-15 लाख बच्चे हैं उनको हम अरेंज करेंगे, तो मे बी कि ऑफलाइन आपका एग्जाम कंडक्ट हो सकता है। लेकिन अगर वो एनटीए टीसीएस की तरफ जाएंगी तो इनको महारत हासिल है अपने ऑनलाइन पैटर्न के अंदर, ठीक है। और जो पीछे से चला आ रहा है आपका दिल्ली पुलिस का वो भी ऑनलाइन ही चला आ रहा है। सो I think कि यहां पर वो छेड़छाड़ ना की जाए इस चीज के बारे में कि ऑफलाइन और ऑनलाइन पे स्विच किया जाए। सो मोस्ट प्रोबेबली यहां पर यही है कि आपका एजेंसी जो है वो ऑनलाइन बेस ही आपका एग्जाम यहां पर लेगी। बट अगर एजेंसीज डिसाइड ना करके ये खुद ही अपने लेवल पे सब कुछ करना चाहते हैं और एक जिम्मा उठाते हैं तो मे बी ये ऑफलाइन भी हो सकता है। बट अगर एजेंसी डिसाइड होती है तो डेफिनेटली यहां पर आप ऑनलाइन ही आपको लेकर जाया जाएगा, ऑनलाइन ही आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है।
अगला है पैटर्न बदलेगा क्या? तो देखिए अभी मुझे नहीं लगता कि इस समय में आपका पैटर्न यहां पर दिल्ली पुलिस चेंज करेगी, ठीक है, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका जो पैटर्न है उसको यहां पर हेर फेर किया जाए, क्योंकि अगर दिल्ली पुलिस भी पैटर्न लेके आती है तो वो रीजनिंग भी, मैथ्स भी, जो भी आपके सब्जेक्ट्स है, कंप्यूटर भी, वो सारे के सारे ही रखेगी। हो सकता है नंबर कुछ अप डाउन हो जाए, लेकिन यहां पर मुझे नहीं लग रहा कि आपके पैटर्न से छेड़छाड़ की जाएगी, क्योंकि पैटर्न से पहले भी बहुत सारे यहां पर चैलेंजेज हैं और आजकल किसी भी एग्जाम की तरफ आप चले जाओ मोस्टली सेम पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है। सो पैटर्न की तरफ से आप बेफिक्र रह सकते हैं, क्योंकि यहां पर 19-20 मार्किंग रेशियो के अंदर आपको अगर चेंज मिलता है तो एक अलग पॉसिबिलिटी, अदरवाइज जो आपके सब्जेक्ट्स हैं उनके अंदर यहां पर आपको कोई भी जो डिफरेंस है वो देखने को नहीं मिलेगा। अभी ऐसा ही लग रहा है कि आपके पैटर्न में कोई भी चेंज नहीं होगा, जो चला आ रहा है वो यहां पर ऐसे चलता रहेगा। हाँ, हालांकि अगली जो भर्ती आएगी तब तक हो सकता है कि दिल्ली पुलिस अपनी तरफ से कुछ ऐसा डिसाइड कर ले कि मेरा एक पर्सनलाइज होगा कि दिल्ली पुलिस का ये पर्सनलाइज सिलेबस है, सो उसी के बेस पर ही वो सारी चीजें चलाएगी। बट अभी जो एकदम से दिल्ली पुलिस एग्जाम कंडक्ट करवा रही है इस टाइम पर वो एग्जाम पैटर्न को नहीं छेड़ेगी। और भी बहुत सारी चीजें जैसे ऑनलाइन ऑफलाइन की तरफ भी मुझे नहीं लगता वो जाएगी, वो और ही चीजें हैं जो एक बार बस वो एग्जाम कंडक्ट करवाना चाहेगी और जो चेंजमेंट होंगे वो नेक्स्ट वैकेंसी के अंदर शायद आपको देखने को मिल सकते हैं। बट अभी फिलहाल सिर्फ यही चेंज होगा कि आपका एग्जाम बस दिल्ली पुलिस ले ले, उसके बाद सारा प्रोसेस आपका वो सेम ही रखेगी। लेकिन इसके बेनिफिट्स भी हैं, आपके रिजल्ट्स जल्दी आ जाएंगे, जल्दी सारे प्रोसेस हो जाएंगे, भर्ती प्रक्रिया जल्दी पूरी होगी, रिजल्ट एक दूसरे को नहीं सौंपने पड़ेंगे। सो अगर ये सारी चीजें हो जाती है तो आपके लिए अच्छा ही होगा। सो देखते हैं बाकी क्या होता है क्या नहीं, लेकिन सारे जो डिटेल्स जो क्वेश्चंस थे उनको मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। होप सो आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे, और अगर आपके डाउट क्लियर हुए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह की वीडियो पाने के लिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्कार।